Hello everyone, Shiv Shakti channel में आप सबका स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाऊंगी वो Twin Flame Stages स्टेजेस के ऊपर बनाऊंगी। जब आपका ट्विन फ्लेम में एंट्री होती है, आपकी अवेकनिंग होती है, तब आपकी कौन सी स्टेजेस हैं जो आपको क्रॉस करनी होती हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए, जब डीएफ की अवेकनिंग चल रही होती है, बहुत सी डीएफ ऐसी हो सकती हैं जो अपने काउंटर पार्ट के साथ मैरिड हों, ठीक है। कुछ ऐसी हो सकती हैं जिनका डीएफ सॉरी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड वाला सीन चल रहा हो, या कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जिनके डीएम किसी कार्मिक के साथ मैरिड हों, या डीएफ कहीं ना कहीं कार्मिक के साथ मैरिड हो, तो ये भी हो सकता है, ठीक है। या आप दोनों अनमैरिड भी हो सकते हैं, या एक मैरिड और एक अनमैरिड हो सकता है। तो क्या होता है, डीएफ की लाइफ बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब चल रही होती है, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम को फेस कर रही होती है, और कहीं ना कहीं जब चारों तरफ से एक होपलेस वाली एनर्जी आने लगती है डीएफ को, उसको ऐसा लगता है कि अब सब कुछ ख़त्म, अब कुछ भी नहीं है, कहीं ना कहीं dark night of the soul से गुजर रही होती है, ठीक है। और बहुत ही पेनफुल टाइम होता है और ऐसा लगता है कि अब सब कुछ ख़त्म हो गया है, कहीं से कोई भी एक आ, आशा की किरण नहीं दिख रही है कि मैं आगे कभी कुछ कर पाऊँगी या मेरी फैमिली मुझे सपोर्ट करेगी, क्योंकि डीएफ जो थ्री डी के रिलेशनशिप हैं पूरी तरीके से ब्रेक होने लगते हैं, सब उसका साथ छोड़ने लगते हैं और बहुत ही पेनफुल टाइम से गुजरती है। ये डीएम के साथ भी होता है, ठीक है, दोनों लोग को रेजोनेट हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसा आप लोग पहले फील करते हो और उसके बाद आपके डीएम की एंट्री होती है, जो कि एक आ, ऐसा पर्सन आपकी लाइफ में भेजा जाता है डिवाइन की तरफ से कि आप कहाँ जा रहे हो, आप किस रास्ते में जा रहे हो, तो वहाँ पर डीएम आपके आते हैं और आपका हाथ पकड़ते हैं। तो आप वहाँ पर खुद फील करते हैं जैसे कि एक अंधेरे में एक चिराग मिल गया हो, मतलब एक आशा की किरण जाग गई हो। मतलब उस पर्सन की एंट्री होते ही डीएफ का सब कुछ चेंज होने लगता है। डीएफ को ऐसा लगता है कि मतलब सब कुछ मिल गया, जिसको वो ढूंढ रही थी वो यही पर्सन है, क्योंकि DF dark night of the soul को तब भी आ, आ, फेस कर सकती है जब वो कार्मिक पर्सन के साथ होती है या डीएम उसको छोड़कर चले जाते हैं, तब DF dark night of the soul में जाती है। Then आपको पता चलता है कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, आपकी अवेकनिंग हुई है, ठीक है। तो ये दोनों केस हो सकते हैं अलग-अलग डिवाइन फेमिनाइन के साथ, ठीक है। तो वो आते हैं और आप फिर से एक बार खड़े होते हो, बहुत ही पीसफुल टाइम होता है, आपका बबल फेस होता है, मतलब कार्मिक भी आपके लाइफ से चला गया, सब कुछ भूल गए, बहुत हैप्पी आप रहने लगते हो, ठीक है। Then क्या होता है, डीएम की एंट्री मतलब आपका यूनियन होता है, आपको नहीं पता होता है वहाँ पर कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, आप एक स्पिरिचुअल जर्नी में हो। बट जैसे ही डीएम का आपके साथ सेपरेशन आता है, डिवाइन टाइमिंग पर वो सेपरेट होते हैं आपसे, आप यहाँ पर बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन होंगी जिनका यहाँ पर dark night of the soul start होता है। आप बहुत ही ज़्यादा लो में चले जाते हो, मतलब अभी तक जो पर्सन छोड़ के जा रहे थे आपको उनको छोड़ने में प्रॉब्लम नहीं हुई थी, ठीक है, या हुई थी, बट यहाँ पर जब डीएम छोड़कर जाते हैं या बिल्कुल आपको इग्नोर करने लगते हैं, आप डेथ वाली एनर्जी में चले जाते हो। ऐसा लगता है कि अब सब कुछ ख़त्म, ठीक है। आपको बहुत ही ज़्यादा एक सोल शॉक मिलता है जहाँ से आप अंदर से हिल जाते हो, मतलब जीते जी आपको ऐसा लगता है कि आपने मौत को देख लिया है, खुली आंखों से मौत को देखना, ऐसा एक्सपीरियंस आप करते हो। मतलब आपका आपकी आत्मा का हिस्सा आपसे दूर हो रहा है, तो तकलीफ़ जो होती है डीएफ को वो बहुत अच्छे से जानती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एक सेपरेशन पीरियड आ जाता है। ये होती है दूसरी स्टेज जहाँ पर आप बहुत ही ज़्यादा एक dark night of the soul वाली एनर्जी से फिर से गुजरते हो, ठीक है। आपको बहुत ही ज़्यादा ऐसा लगता है कि अब कुछ भी अच्छा नहीं है लाइफ में, ठीक है, अब कुछ नहीं हो सकता है। बट जैसे ही आपको अवेकनिंग स्टार्ट होती है, आपको साइन और सिम्टम्स मिलना स्टार्ट हो जाते हैं कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, चाहे वो ड्रीम के थ्रू बताया जाए, चाहे आपके आगे वीडियो पॉपअप होने लगे, कुछ भी, ठीक है, आपको साइन मिलते हैं, आप फिर से एक न्यू एनर्जी में आ जाते हो, फिर से हाई वाइब्रेशन में आ जाते हो, ठीक है। तो ऐसे ऐसे बीच में आप ट्रिगर होते रहते हो, आपको सोल शॉक मिलते रहते हैं, बट बीच बीच में आपको एक पॉजिटिविटी भी दी जाती है, आपको साइन दिए जाते हैं कि ये क्यों हो रहा है आपको, आपके साथ, ठीक है। अवेयरनेस की एनर्जी में आप आने लगते हो, ठीक है। नेक्स्ट साइन जो होता है, आपकी जो थर्ड स्टेज होती है वो होती है टेस्ट। आपके टेस्ट स्टार्ट हो जाते हैं वहाँ पर। ऐसे ऐसे टेस्ट लिए जाते हैं डिवाइन फेमिनाइन के, डिवाइन मैस्कुलाइन के, कि आप आ, ऐसा लगता है कि अब गिव अप कर दो, छोड़ दो ट्विन फ्लेम जर्नी को, बट आप छोड़ नहीं सकते क्योंकि ये जर्नी आपको आपकी मर्जी से ही मिली है। आप जो सोल कॉन्ट्रैक्ट करके आए हो आप इसको छोड़ नहीं सकते, ठीक है। अब आप आगे बढ़ गए हो तो पीछे कदम नहीं कर सकते, और डीएफ करती भी नहीं है, वो फिर फिर बार बार गिरती है, बार बार उठती है, बार बार खुद को संभालती है। तो ऐसे ही जब डीएफ आगे बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, आपके टेस्ट होते हैं और टेस्ट आपके फैमिली के थ्रू भी होते हैं, आपके डीएम के थ्रू भी होते हैं। आपके डीएम आपको छोड़ के चले जाते हैं, आपको चीट करते हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा उल्टा सीधा बोलते हैं, आपका मतलब फिर से सब कुछ गलत होने लगता है, आप डाउट के एनर्जी में आ जाते हो, कंफ्यूज बहुत ज़्यादा रहने लगते हो कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो या नहीं हो। फिर आप फिर से ये सब चीज़ों को साइड में रख के आगे बढ़ते हो, ठीक है। फिर आपका जो फोर्थ स्टेज आता है वो आता है रनर चेजर। मतलब यहाँ कुछ डीएफ ऐसा भी करती हैं, डीएम को सब कुछ बता देती हैं, तब भी डीएम आपसे रन करते हैं, वो इस रिलेशनशिप पे बिलीव नहीं करते हैं, वो भागते हैं, ठीक है, क्योंकि वो अभी अनअवेकन्ड है, आप अवेकन्ड हो, आपकी अवेकनिंग चल रही है, चल उनकी भी रही है, बट अभी वो उस स्टेज पर नहीं पहुँचे हैं जिस स्टेज पर आप पहुँच चुकी हैं, ठीक है। इसीलिए कहते हैं आपकी अवेकनिंग हुई है, आप उनको आ, बिल्कुल छोड़ दीजिए, आप खुद पर वर्क कीजिए।
ठीक है? और ऐसा बहुत सी डीएफ होती हैं जिनको नहीं पता होता है, वो बता देती हैं अपने डीएम को, बट आगे जाके वो भी डीएम रियलाइज़ करते हैं। ऐसे अगर आपने बता दिया है कोई बात नहीं, नहीं बताया है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है? तो यहाँ पर रनर चेजर फ़ेज़ स्टार्ट हो जाता है, मतलब डीएफ चाहती है अपने तरीके से चलाना चाहती है, अपने बताना चाहती है कि ये भी आ, सब कुछ मान लें या समझ लें और हम दोनों रीयूनियन हो रीयूनियन में आके अपना सोल पर्पस करें। बट नहीं, ये सब डिवाइन टाइमिंग पर ही होता है, हमारे हाथ में नहीं होता है, क्योंकि आपको भी अपने कर्मा रिलीज़ करने होते हैं, उनको भी अपने कर्मा रिलीज़ करने होते हैं। बहुत सी चीज़ें हैं जो आपके डीएम को बैलेंस करनी होती हैं और इधर आपको बैलेंस करनी होती है। तो यहाँ रनर चेजर फेज आपका स्टार्ट हो जाता है। नेक्स्ट जो स्टेज आती है वो आती है ट्रिगर। ये ट्रिगर आपको आपकी फैमिली से भी मिलते हैं, आपके डीएम से भी मिलते हैं। स्पेशली आपके डीएम आपको बहुत ज़्यादा ट्रिगर करते हैं, आपको इधर उधर की बातें इतनी ज़्यादा ट्रिगर नहीं करती होंगी, बट डीएम की कुछ बातें या उनका बिहेवियर, उनका आ, बात ना करना, उनका आपसे रन करना, ये सब चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा ट्रिगर करती हैं। बहुत ही ज़्यादा वो ऐसी ऐसी चीज़ों पर ट्रिगर करते हैं जिसके बारे में आपको भी नहीं पता होता है। बट जैसे ही डीएम आपको ट्रिगर करते हैं, आपको समझ में आता है कि उन्होंने आपके किस इशू पर ट्रिगर किया है, आप उस पर वर्क करते हैं, वो हील हो जाता है। फिर अगर कोई इशू रह जाता है, फिर से आपके डीएम आपको ट्रिगर करते हैं, या आप नो कॉन्टैक्ट जोन में हैं या सेपरेशन में हैं, तो वो ड्रीम के थ्रू कहीं ना कहीं से आपको साइन दिया जाएगा कि आप इस चीज़ पर वर्क करें, या आपकी फैमिली ही आपको उस इशू पर ट्रिगर कर देगी बार बार, ठीक है। तो ये चीज़ें भी डीएफ के साथ होती हैं। ट्रिगर्स मिलते हैं, क्राइसिस आपके इतने ज़्यादा होते हैं, आपको फाइनेंशियली लॉसेस होते हैं, हेल्थ इशू, ये सब चीज़ें सरफेस होना स्टार्ट हो जाती हैं। बट जैसे ही चीज़ें बैलेंस होती हैं, आप देखते हो कि सब चीज़ों में बैलेंस आ रहा है, चाहे वो आप हो, आपकी फैमिली हो, आपका खुद का हेल्थ इशू, आपका खुद का हेल्थ हो, आपके खुद के फाइनेंशियल कंडीशन जैसे भी हो, वो सब चीज़ें बैलेंस होना स्टार्ट होने लगती हैं धीरे धीरे, ठीक है। तो ये चीज़ें डीएफ पहले बहुत ही ज़्यादा फेस करती है, ठीक है। आपके टेस्ट लिए जाते हैं, आप असेंड होते हो, साथ ही साथ आपके डीएम भी असेंड होते हैं, राइट। आप असेंड होते हो, आपकी फैमिली भी असेंड होती है। आपने देखा होगा बहुत सी चीज़ें ऐसी होंगी जैसे कि आप अगर ईगोइस्टिक हो तो ये चीज़ें आपके पेरेंट्स में भी होंगी। आप इस चीज़ को नोटिस कीजिएगा, या तो आपके फादर होंगे बहुत ही ज़्यादा ईगोइस्टिक, या आपकी मदर होंगी, या मदर फादर नहीं होंगे तो आपके एंसेस्टर रहे होंगे, उनमें कहीं ना कहीं ये इशू होगा, क्योंकि डीएनए जो हमारा होता है वो पीढ़ी दर पीढ़ी सब पर इफेक्ट डालता है, ठीक है। तो जब डीएफ वर्क करती है यहाँ पर, तो डीएफ खुद को हील करती है, साथ ही साथ आपके फैमिली वाले भी हील होते हैं, वो भी बैलेंस होते हैं।
और आपके साथ साथ एंसेस्टर जिनके बुरे कर्मा थे या उनकी वजह से बहुत ही ज़्यादा आपकी फैमिली बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस है और आप जब वर्क करते हो तो वो सारी चीज़ें पास्ट की भी चीज़ें बैलेंस होती चली जाती हैं, ठीक है। आपके एंसेस्टर भी यहाँ पर हील होते हैं या उनकी जो भी कोई इच्छा है या उनके जो भी बुरे कर्म हैं वो भी यहाँ पर हील होने लगते हैं। तो डीएफ खुद पर काम करती है, बहुत से लोगों को हील करती है, अपने डीएम को भी, और डीएम वर्क करते हैं वो भी डीएफ को हील करते हैं अलग तरीके से जब आप रियूनियन में आ जाते हो, ठीक है। तो यहाँ डीएफ का जो इनर वर्क होता है बहुत ही पावरफुल होता है, खुद हील होती है, अपनी फैमिली को भी हील करती है, साथ ही साथ आपके जो डीएम है वो भी हील होते हैं और कहीं ना कहीं आपके सारे पास्ट कर्मा, बैड कर्मा यहाँ पर बैलेंस हो जाते हैं और एक प्योर एनर्जी में आप आ जाते हो, ठीक है। और वो एनर्जी होती है सरेंडर की एनर्जी। आप यहाँ पर सब कुछ डिवाइन को सरेंडर करते हो, अच्छा बुरा, डीएम कहाँ है, फैमिली कैसी है, क्या इशू चल रहे हैं, क्या प्रॉब्लम चल रही है, सब कुछ आप डिवाइन को सरेंडर करते हो। आप वहाँ पर बोल देते हो कि अब मेरे हाथ में कुछ नहीं है, जो है ईश्वर के हाथ में, ठीक है। इस तरीके की आपकी एनर्जी यहाँ पर आने लगती है। आप बिल्कुल भी चेज़ नहीं करते हो अपने पार्टनर को, जो हो रहा है उनके साथ आप होने देते हो। आपको बिलीव हो जाता है कि डिवाइन जो है सही टाइम पर आपके पार्टनर को आपके सामने लाकर रख देंगे, क्योंकि जब वो आप अंधेरे में जा रहे होते हो तो डिवाइन ही डीएम को आपकी लाइफ में भेजते हैं, जहाँ आप अवेकनिंग के प्रोसेस में आते हो, ठीक है। वो वहाँ आकर आपका हाथ थामते, फिर बीच रास्ते में आपका हाथ छोड़ कर जाते हैं। क्यों? ताकि आप स्ट्रांग बन सको, बेस्ट वर्जन बन सको। जो भी आप पावर अपने साथ लाई हो, जो भी आप इस अर्थ पर वर्क करने आई हो, जो भी सोल पर्पस है आपका, उसको फॉलो करो, उसको आप अपने थ्री डी वर्ल्ड में लेकर आओ, ठीक है। जब ये सब चीज़ें आप कर लोगी, मैं आपको आगे इस जर्नी में आपको आपके साथ ही मिलूंगा या आप खुद के साथ मुझे पाओगी, ठीक है। तो डीएम कभी भी आपको छोड़ के नहीं जाते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ आपको स्ट्रांग बनाना चाहते हैं, आपको आपका सोल पर्पस याद दिलाना चाहते हैं। आप जो इस अर्थ पर आई हैं वो किस लिए आई हैं, वो सब चीज़ें आपको यहाँ डिवाइन मैस्कुलाइन आपको याद दिलाते हैं। पर ये सब होता डिवाइन के ही अंडर में है, ठीक है। तो जैसे ही डिवाइन फेमिनाइन ये सब चीज़ों को समझने लगती है, अपने डिवाइन पर बिलीव उसका इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि वो हर एक चीज़ को थ्री डी के थ्री डी में ना देखकर फाइव डी में देखती है, ठीक है। ईश्वर पर बिलीव करके आगे बढ़ती है इस जर्नी में, ठीक है। और ऐसे ऐसे आपको मिरेकल मैजिक देखने को मिलते हैं अपनी जर्नी पे कि आप खुद हैरान होने लग, होने लगते हो। जो चीज़ें अभी तक नहीं हो रही थी वो चीज़ें आपके लाइफ में ईजिली होने लगती हैं, ठीक है। तो ये स्टेज होती है सरेंडर की। नेक्स्ट जो स्टेज होती है वो होती है फिर आपकी फाइनल स्टेज, वो होती है रीयूनियन की। आप दोनों रीयूनियन में आके अपना सोल पर्पस करते हो और ये बहुत ही ब्यूटीफुल, मतलब जो अभी तक आपका माइंड बॉडी सोल बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस था, माइंड कहीं था, सोल कहीं थी, बॉडी कहीं थी, वुंड्स थे आपकी सोल में, वो सारी चीज़ें यहाँ पर अब हील हो चुकी होती हैं, ठीक है। आप अपना सोल पर्पस समझ चुके होते हो, आप अपना सोल पर्पस बहुत अच्छे से स्टार्ट कर देते हो। वहीं आपके डीएम फुल्ली अवेकन होने के बाद आपके पास खुद लौट कर आते हैं, उन्हें भी रियलाइज़ होता है, वो भी एक प्योर एनर्जी में आ जाते हैं। आप भी देखते हो कि वो पहले से बहुत ज़्यादा लॉयल हो चुके हैं अपनी डीएफ को लेकर, बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा एक प्योर एनर्जी में है, लव की एनर्जी में आ जाते हैं, ठीक है। रिस्पेक्ट जो अभी तक नहीं कर रहे थे वो रिस्पेक्ट डीएम की तरफ से मिलने लगती है। तो ये स्टेज में आके आप दोनों अपना सोल पर्पस करते हो साथ में, ठीक है। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल स्टेजेस होती हैं, बट जब आप इन स्टेजेस से गुजरते हो, एक्सपीरियंस कर रहे होते हो, तब आपको बहुत ज़्यादा पेन होता है, बहुत तकलीफ़ में होते हो, बहुत ही ज़्यादा आपको लगता है पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। बट जो इन स्टेजेस को एक्सपीरियंस कर चुके हैं, इन स्टेजेस से बाहर आ चुके हैं, वो लोग अपना एक्सपीरियंस आपको शेयर करते हैं ताकि आप उस एनर्जी में ज़्यादा देर तक ना रहें। अगर हम लोगों को ज़्यादा टाइम लगा है जर्नी में तो आप लोग उस जर्नी को जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर लें, ठीक है। आप उस टाइम में ज़्यादा फियर के एनर्जी में ना आएँ, घबराएं नहीं, ठीक है। तो आपको डिवाइन कहीं ना कहीं से गाइड करता रहता है, आपको मोटिवेट लोग करते रहते हैं, आपको कहीं ना कहीं से खुद इतने पॉजिटिव साइन मिल जाते हैं कि आप उस नेगेटिविटी से बाहर आ जाते हो, ठीक है। तो ये सारी स्टेजेस होती हैं ट्विन फ्लेम जर्नी में। जब आप ट्विन फ्लेम जर्नी में आते हो तो ये स्टेजेस आपकी लाइफ में आती ही। तो ये थी ट्विन फ्लेम स्टेजेस स्टेजेस के ऊपर वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।